Assalamu alaikum this video हम बास करेंगे pathogenesis of glomerular injuries की ये आँओ अई होती है कि ये ये नियुक्त होते हैं ये ये इस अई पैसिकली antibody mediated immune mediated होते हैं और antibody mediated में देखा गए कि दो mechanism basically देखेगे जिसकी वजय से glomerular injuries हमको मिलती है एक तो injury due to antibodies reacting in side to यानी within the glomerulars either by binding to in soluble fixed glomerular antigens यानि either binding to intrinsic antigens or by binding to extrinsic antigens and these extrinsic antigens are basically planted within the glomerulus तो जो इस तरह का भी antigen अगर intrinsic हो उसके साथ जाके antibody bind कर जाए या कोई extrinsic plant हो उसके साथ जाके antibody bind कर जाए it will eventually lead within the glomerulus and it will lead to injury of glomerulus और दूसरा में के इसाम यह दिखा गए कि injury resulting from the deposition of circulating antigen antibody complexes in the glomerulus तो सबसे पहले हम बात करें यह दो basically mechanism है अब सबसे पहले हम बात करने कि diseases which are caused by in-situ formation of immune complexes यानि glomerulus लाई के अंदर antigen or antibody का complex form हो रहा है उसमें मेरे पास कौन कौन सी example आ देती है एक तो वही basically वही चीज़ दोबार है है फिर पीट वही कि immune complexes लोकली बाय एंटी बोडी that react with intrinsic tissue antigens or with extrinsic antigens planted in the glomerulus from the circulation अब intrinsic में हमारे अच्छा इसका basically यह दखना है कि intrinsic तो कोई विदिन होगा extrinsic में हमारे पास सारे kataionic molecules आ जाते हैं जो के glomeruli के anionic molecules तो सब combine करेंगे के हमारे पास extrinsic में जो bacterial products होते हैं वो आ जाते हैं या हमारे पास extrinsic में large aggregated proteins आ जाती हैं जो के basically mesengym के level पर deposit कर जाती due to their size they can't pass easily और फिर उन proteins के खिलाफ जब antibodies आती है आकर जब react करती है तो वो वहाँ पर complexes बढ़ा देती है इसमें main चीज़ या रखनी है कि जो disease होती है इसमें यह देखा गया कि जो pattern है इम्यून डेपोजिशन का और जो हमको immunoflorens microscopy से मेलेगा that pattern is granular यह pattern basically या रखना है the pattern of immunoflorens microscopy is granular और यहां उन्होंने आगे picture दिखाई भी है यह हमको इस तरह का granular pattern मिलते है immunoflorens से जो भी कोई ऐसे disease हो जिसमें in situ immune complex की formation हो रही हो बाकि इनों नहीं बताए है कि there is also इसमें मार पास जो एक disease आती है वो membranous nephropathy जाती है उसको membranous nephropathy इसलिए कहते हैं क्योंकिके electron microscopy से इस तरह जिजन एंटीबोडी complex मिलने है सबविथिले लिए लिए इस सबविथिले कंप्लेक्स विद रिजल्ट होस्ट रिस्पॉंस दे रिजल्ट इन थिकंड बेस्ट मेंब्रेन अपेरिंस बाय लाइट मैक्रोस्कॉपी इन इस टर्म इस नोवन अस मेंब्रेनस नेफ्रोपेटी तो यह चोटा सा पॉइंट लिखवात नहीं यहाद हो कोई बात ही बस में जो इनका पैटर्न है वो या लखना चाहिए कि ग्रैनुलर पैटर्न हमको मिलेगा और जो ऐसी डिजीज होंगी विचार कॉस्प है एंटी बॉडी स्टेर्टेट अगेंस नॉर्मल कंपोनेंट्स अब बेस्ट में यहां पर आपके और इधर बेसिकली एक तरफ से कोई ओटो इम्मून डिजीज हो रही है कि इसमें हमको एंटी बॉडी इंड्यूस को मिलेगा एंटी बॉडी इंट्रिंजिक एंटिजिए इसमें अब इसमें को कोई अंधर को इंट्रिंजिक एंट्रिंजिक पड़ा हो महां पर आप एंटीबोडी एंटीजिन के साथ जाकी रियक्त करेई दो वो जो है कहते हैं बनाएगी एक जो इम्यून डिपोजिशन का जो पैटन बनाएगी वह ग्रनुलर होगा वेरास कुछी भी ऑटो में डिचीज के केस में यह होगा कि जो ग्लोम्रोले वेस्पेंट मेंब्रेन के खिलाफ जो एंटी बोडी बनी होंगी वह आएंगी वहां पर जाके वह ग्लोम्रोले क्रेंट में ग्रमोले यह होगा तो इंटिशन हैं इंटिशना में बसक्राइब और आफ। कर पहलें अवे पाटन क्रामुलाइब टीटर hanno-coatings और ग्लोम्रोले यách कहते है खिंवायन है इंट्रिंचिक आ अिंट्रींस के साथ के गरीं बंड़ां करना। के जो circulating antigen antibody complexes होंगे, वो करेंगे, they would get trapped within the glomerulase and then they would cause injury to glomerulase. अब जो circulating antigen antibody complexes होते हैं, उनमें से जो antigen होगा, that antigen could be of endogenous origin as seen in glomerulone nephritis associated with SLE or IgA nephropathy और that antigen could be of exogenous origin as seen in those glomerulone nephritis which are associated with certain infections like bacterial infections जिसमें हमार पास streptocole proteins आ जा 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 जिसमें उनके जो antigen होते हैं, वो exogenous होते हैं और हमको कहते हैं सिफिलिस का antigen या malaria का antigen of plasmodium falciparum and treporeum and philidium इन दोनों के जो antigen से यह exogenous origin हैं, इनकी वज़े से भी body में जब antigen antibody complex बने को सो देरे से चांस वो बाद में जाके किदर, glomerulone में जाके deposit कर जा जाएं वहां पे injury cause करने लग जाएं, अब mechanism के glomerular injury का following immune complex formation, whatever the antigen might be, whether it's of exogenous or endogenous origin, injury किस तरह देखी जाती, there is a local inflammatory reaction which produces injury, कि जो antibodies होती हैं, वो क्या करती हैं, वो क्या करती हैं, वो यह complement system को activate कर देती हैं by engaging with FC receptors present on leukocytes or the receptors present on the glomerular messenger cells, उसके जासे क्यों होते हैं, जब inflammation होती है, तो यह तखाग है कि जो glomerular lesions होते हैं, they exhibit leukocyte infiltration proliferation of messenger cells and also proliferation of endothelial cells, इस next चीज़ में जो main चीज़ आ रखती हैं, जो हमको immune complexes मिलते हैं, वो चार डिफरेंट जगाहों पर deposit कर सकते हैं, they could either deposit sub-epithereally as seen in acute glomerular nephritis, they could either deposit sub-endothereally as seen in lupus nephritis or membrane of proliferatic glomerular nephritis, or they could deposit within the messenger cells, यह green-green जो फिगर्स हैं, यह उन्होंने basically यह वो रिखाई म antigen antibody complexes दिखाई में, जो को deposit कर रहे हैं, यहां पर सब epithereally कर रहे हैं, यहां पर सब endothereally कर रहे हैं, यहां पर यह messenger cells के अदर कर रहे हैं, as seen in IgA nephropathy, और यहां पर यह membranous nephropathy दिखाई वी, जो हमने भी पीछे पड़ी थी, membranous nephropathy के हैं, वो के कहते हैं, इधर बिलकुल glomerular based membrane के level पर जाके, जो antigenal antibody complexes हैं, वो deposit कर रहे हैं, eventually क्यों होते हैं, कि यह जो deposit होते हैं, antigenal antibody complexes के, they are then eventually degraded by infiltrating neutrophils, or by monocyte myocrophage system, or by messenger cells, or by endogenous proteases, इन यह सारी चीज़े क्या करती हैं, endoposits को degrad कर देती हैं, और यह normally post-reptocococock glomerular nephritis के case में देखा जाता है, कि जो deposits हैं, यह repeatedly deposit होके, degraded हो रहे होते हैं, लेकिन कभी कभी क्यों होते हैं, कि अगर कोई chronic condition, or like viral hepatitis, or SLE, उस case में जो deposits होते हैं, यह basically take a lot of time in degrading, तो वो deposit होते हैं, वहीं पर accumulate करने लग जाते हैं, बाकि यह नहीं बात में देखा है हैं, कि again, यह deposits होते हैं, it depends upon the antigen के deposit किदर होंगे, एक तो कोई highly cationic antigen होगा, तो उस तरह के जो antigen antibody complexes होंगे, वो हमको sub epithelial location में मिलेंगे, अगर कोई highly anionic antigen होगा, तो जो उसके antigen antibody complexes मिलेंगे, वो हमको sub endothelial ही मिलेंगे, और अगर कोई neutral charge का वो होगा antigen होगा, तो उसके जमको deposits मिलेंगे, वो हमको misangium के अंदर मिलेंगे, तो यह चीज़ भी आ जखनी है कि highly cationic antigen is depositing in sub epithelial location, highly anionic is depositing in sub endothelial location, whereas neutral charge antigen is depositing inside the mesengium. यह रिखा गया है कि immune complexes which are located in the sub endothelial portions of the capillaries and in the mesengial legion, they are accessible to the circulation and more likely to be involved with the inflammatory process, whereas those immune complexes which are confined to sub epithelial locations, they usually have a non-inflammatory pathology. basically यह इस paragraph में नहीं यह समझाए, कि अगर कोई भी body में कोई inflammatory process चल रहा हो, या कोई inflammatory disease होई भी हो, तो उस case में जो हमको जातर antigen and antibody complexes मिलते हैं, वो हमको mesengium के level पे, या हमको sub endothelial भी मिलते हैं, whereas अगर हमको sub epithelial location पे कोई मिल रहा हो, immune complexes मिल रहा हो, तो इस से यह reduce किया जा सक है, तो most important यहां रखने हैं कि जो glomerulai में deposit, जो glomerulai के जो भी injury होती है, वो जादा तर antibody के response से ही होती है, cell immediate response बहुत काम देखा जाता है, कभी-कभी alternative compliment pathway की activation की वज़े से भी हमको glomerulai की injury मिल सकती है, as seen in different diseases like membranoproliferatic glomerulopathy and as seen in different CT glomerulopathy के alternative compliment pathway की activation की, जैसे हमको glomerulolai में antigen antibody complexes मिलते हैं, जो के again disease cause, glomerulose की injury cause करा रहे होते है, mediators कौन-कौन होते है, glomerulose injury के उसके लिए basically आपने यह वाला flow chart यहां तरखने है, कौन-कौन से mediators होते है, glomerulose injury के neutrophils होते है, monocytes होते है, neutrophils के तरह के कहते है, mediat कराते है, glomerulose injury के neutrophils, they release proteases, which causes glomerulose baseline memory degradation, they release oxygen-derived free radicals, which causes cell damage, कभी-कभी arachidonic acid भी दिखा गया है, arachidonic acid, it reduces the GFR, macrophages and telemphocytes आजयते हैं, platelets आजयते हैं, आपके resident glomerulose cells आजयते हैं, जिसमें में आपास messenger cells आजयते हैं, कि जो messenger cells होते हैं, they basically secrete, reactive oxygen species, cytokines, chemokines, growth factors, egocenoids, nitric oxide, endothelion, इस तरह की चीज़े secrete करके क्या करा रहे होते हैं, glomerulose injury cause करा रहे होते हैं, तो mediators में में आपास कौन-कौन से mediators हैं, एक तो यह different cells हैं, दूसरा में आपास soluble mediators है, soluble mediators में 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 आपास example आजयती है, complement C5B, C9 वाज़ जो complement होता है, membrane attack complex, उसकी example आजयती है, एक तो वो cell lysis cause कराता है, दूसरा वो क्या करता है, it stimulates mesengial cells to produce oxidants, proteases and other mediators which eventually leads to proteinuria, और हमारे पास कौन-कौन से soluble mediators आजयते हैं, हमारे पास ecosynod आजयते हैं, nitric oxide आजयते हैं, angiotensin, endothelin आजयते हैं, cytokines, chemokines आजयते हैं, growth factors आजयते हैं ECM deposition and hyalinization leading to glomerular sickrosis, और जो vascular endothelial growth factor होते हैं, it maintains the endothelial integrity and may help regulate capillary permeability, and lastly, coagulation system का पार्ट होता है, जिसमें और बास fibrin की example आजयते हैं, fibrin और thrombin, they also lead to, or they also mediate glomerular injury, mediators कभ कभी पूचा जा सकते हैं, कौन-कौन-कौन-sी mediators होते हैं, glomerular injury की एक तो है, cells होते हैं, यह सारे cells, दूसरा, soluble mediators में कितनी की example आजयती है, soluble mediators में यह जो यहां पर pink box के अंदर चीज़े बताएंगे, उन चीज़ों की, इन के के काते हैं, example आजयती तो एक तरफ से इस flow chart को या रख लीजेगा, lastly, नोने epithelial cell injury पताई भी, epithelial cell injury में आपस podocyte की injury आले थी, podocyte की इस तरह हो सकती है, podocyte की injury हो सकती है due to antibodies, which are attacking antigens present on podocytes, it could be either due to any toxin, or it could be either due to any virus like HIV virus, जो podocyte की injury होती होती है, वो इस तरह करके होती है, कि उसमें जो podocyte होते हैं, उनका जो foot processes हैं, उसकी effacement हो जाती है, या podocyte की vehiculization हो जाती है, या there is detraction and detachment of the cells from the glomerular basement membrane and functionally it will lead to proteinuria, और कॉंस के से तरह से damage हो सकता है podocyte का, if there is any mutation in the proteins which were present at the level of slit diaphragm, like nephrine or podocyn, जो हमने पिछले वड़ी में पढ़ी थी कि जो cytoplasm, foot processes के cytoplasm के अंदर जो protein होती थी, अगर इन में भी कोई mutation आते, तो इसकी वजय से जो podocyte होगा, उनका जो function होगा, वो disrupt को जाएगा, which will eventually lead to epithelial cell injury, और जब glomerular की injury हो जाती है, तो उसका long term effect यह होता है, कि it leads to tubular interstitial fibrosis, या it leads to glomerular sclerosis, so I hope video इसकी समय में आगे है, उसमें बस में चीज नोंने जो याद रखनी की थी, जो पर जाने से बताएवी glomerular injury की, यह दो processes आपको पताओने चाहिए, कि एक तो में चीज याद रखनी है, कि antibody ही होती है, जो कि glomerular injury cause कराती है, अब वो antibodies किस तरह cause करा सकती है, इन दो processes की वज़े से कि वैदर, आइधर डीविल्ड के कहते हैं, इनसाइट तू मतलब glomerular के अंदर जाके वो या तो intrinsic antigen या extrinsic antigen के साथ जाके bind करेंगी और glomerular injury करेंगी, या क्या होगा कि जो already body में circulating antigen, anti body complexes हैं, वो glomerular के पास से दे जाएंगे, वो वहाँ पर जाकर deposit हो जाएंगे और वो injury करेंगे, pattern हमने याद रखने हैं कि हमको granular pattern कब मिलेगा और linear pattern कब मिलेगा, granular pattern हमको inside two diseases में मिलेगा, वेरेस जो linear pattern हमको मिलेगा, वो कोई भी autoimmune disease की state में मिलेगा, आगे जब हम चलें तो उन्होंने वो बताएंगे कि आज में याद रखने कि कौन कौन सी चार जगाएं हैं जिदर जो antigen, antibody के complexes हैं, किदर वो deposit कर सकते हैं और किन diseases में मिलते हैं, उसके लिए चोटा सा paragraph पढ़ेना है और इस figure को अच्छे से याद रखनेना है, यह याद रखनेना है कि depending upon the nature of antigen कि दर उसके deposition में लेगी कि for example अगर cationic antigen है, तो हमको वो सब अभी थिलियली मिल रहा है, अनियोने के तो सब अभी थिलियली मिल रहा है और नीट्रल चार्च के तो मिसेंजियम के रेवल पर मिल रहा है, और लास्तली हमको मीडियेटर्स याद रखते हैं, गलम्रोल रेंच्छी के एक तो सेल आ जाते हैं, इस सेल्स दूसरा इस सॉल्यूबल मीडियेटर्स आ जाते हैं, तो आप वी एसली सॉन में आ गया हो, एंड थेंक्क्यू,